हेलो दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल Neetu dynamic में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ sham ka nashta. ये मैंने एक कट एक कटोरी से भी कम मैंने मक्के की आटा लिए हैं और आधी कटोरी मैंने सिंपल आटा लिए हैं, ये मक्के के आटा लिए हैं। अब जा रही हूँ नाश्ता बनाने। इसमें ये मक्के के आटा जो लिए हैं इसमें डाल देंगे और ये जो सिंपल आटा है इसको भी, गेहूं का जो आटा है उसको भी डाल देंगे। अब इसमें मिक्स करेंगे क्या क्या आइए। इसको देखिए मैंने मिक्स कर लिए हैं। अब इसमें जो है मैंने ये छोटा सा जार जार है, इसमें मैं बथुआ का साग जो है अच्छे से धो के और इसमें हरी मिर्च डाल के इसको क्रश कर लिए हैं। देखिए एकदम बारीक कट गया है। ये छोटा छोटा वाला हाथ से चलाने वाला ग्राइंड है, बस इसी में डाल के इसमें इसमें क्रश कर लिए हैं। अब इसी में थोड़ा बहुत जो बच गया है इसको निकाल सकते हैं। अब इसी में इसको डाल देंगे। इसी में मैंने चार हरी मिर्च लिए थे, चार से या तीन तीखे के हिसाब से आप ले सकते हैं। और इसमें सिर्फ साग, बथुआ साग है। आप इसमें methi और soya का भी बना सकते हैं। soya और methi का जो साग आता है उसको भी इसी तरह से ग्राइंड में क्रश करके इसमें इसी तरह से बारीक इस तरह से कट के आ जाएगा और आप इसमें डाल सकते हैं। और इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डाल दे रहे हैं। paratha बनाने जा रही हूँ इसी का। और ये मैंने अजवाइन लिए हैं, ये मैंने अजवाइन लिए हैं। इसको हाथ से पहले इस तरह से क्रश करेंगे, उसके बाद इसमें डाल देंगे। ये अजवाइन आप जब डालेंगे तो बहुत ही टेस्ट आएगा इसमें। और इसमें आप कश्मीरी मिर्च डाल सकते हैं या या चिली फ्लेक्स है वो डाल सकते हैं, और या तीखे वाली जो मिर्चा होता है वो भी थोड़ा सा आप इसमें डाल सकते हैं। एक चुटकी हल्दी भी इसमें आप डाल सकते हैं ताकि थोड़ा सा कलर आ जाए, इसलिए थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं इसमें हल्दी आप डाल सकते हैं, ज़्यादा नहीं, या स्किप भी कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है आप दें। अब इसको मिक्स कर लेंगे, अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे।
अब इसी में थोड़ा सा पानी ले लेंगे, जितना अगर पानी डालना है। देखिए इतना तो बन ही गया है। अब थोड़ा सा पानी छिट्टा डालना है, थोड़ा थोड़ा करके पानी इसमें डाल के इसको सान लेना है, गूँथ लेना है। देखिए इसी में मैंने पानी ले लिए हैं। अब इसी में थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के इसमें गूँथ लेना है। देखिए ये सन गया है मेरा। ये ये मक्के का आटा जो सानते हैं ना तो थोड़ा दिक्कत होता है बेलने में, तो आप इसीलिए मैंने आटा इसमें डाले हैं कि ताकि बेलने में आसानी हो। और ये गुनगुने पानी से आप इसको सानिएगा तो अच्छा होगा, हल्का गुनगुने पानी में। अब इसमें थोड़ा सा तेल लगा के रख देंगे। देखिए मैं हाथ में तेल लगा लिए हैं, इसको तेल लगा के रख दिए थे। अब इसमें इतने बड़े बड़े पेड़े, रोटी से बड़ा थोड़ा पेड़ा होना चाहिए, क्योंकि पराठे बनाने जा रही हूँ तो थोड़ा सा तो ठीक चाहिए। इस तरह से आप अगर इस तरह से बेल नहीं पाएंगे तो इसमें एक पन्नी लगा के भी बेल सकते हैं इसको। थोड़ा सा ये परथन लगा लीजिए और इसको हाथ से ही जितना आप इसको कर सकते हैं इसको कर दीजिए। उसके बाद हल्के हाथ से बेलन की ज़रूरत पड़ेगी, बस ज़्यादा नहीं, तो आपको आसानी होगा। हल्के हाथ से इसको बेलन की ज़रूरत पड़ेगी। इस तरह से घुमा घुमा के इसको बेल लेना है अच्छे से। इसको इस तरह से बर्तन लगा के हल्के हाथ से इसको बेल लेना है। थोड़ा सा बड़ा करना है तो ऐसे पलट के देखिए, थोड़ा सा दिक्कत तो हो ही गई क्योंकि चिपक रहा है, मक्के का आटा है।
इसको धीरे से से उठाना है और इसको तवे में दे देना है, पैन में। थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, ज़्यादा नहीं दिक्कत होगा, पर आप कोशिश करेंगे तो कर सकते हैं, और नहीं कर पाएंगे तो एक काम कीजिएगा, पन्नी लगा के आप इसको पन्नी की सहायता से आप इसको कर सकते हैं। थोड़ा सा परथन ज़्यादा लग रहा है इसमें, इस तरह से हल्का परथन लगा लीजिए और इसी तरह से हल्के हाथ से इसको बेल लेना है। देखिए आसानी से उठ भी जा रहा है और कितने हल्के हाथ से इसको कर रहे हैं आप देख ही सकते हैं। इसी तरह से आपको बेलना है। देखिए कितना आसानी से हो गया है। शुरुआत में थोड़ा सा दिक्कत आएगा पर उतना नहीं। अब इसको जो पैन में बैठा दिए थे इसी को देखिए पलट लेना है और दोनों तरफ से इसको सेक लेना है अच्छे से, या घी से या रिफाइंड तेल से या सरसों के तेल, कोई भी चीज़ से आप इसको सेक सकते हैं। घी से सेकेंगे तो अच्छा लगेगा, बटर से सेकेंगे तो अच्छा लगेगा। आप जिसके साथ चाहे आप सेक सकते हैं पराठे। और ये खाने में भी बहुत ही अच्छा लग, लगेगा। अभी इस मौसम में ठंड थोड़ा बहुत ठंड का मौसम है, इस मौसम में इसी तरह से पराठे बनाइए और घर में सबको दीजिए, सबको ही अच्छा लगेगा इस तरह के पराठे। और अचार के साथ दे सकते हैं, सॉस के साथ दे सकते हैं, जिसके साथ भी खाना चाहे उस हिसाब से आप दे सकते हैं। और ये देखिए पलट के दोनों तरफ से सेक लिए हैं। अब थोड़ा क्रिस्पी आने के लिए इसमें मैं अभी से ही ये मैं घी से सेक रही हूँ, आप किसी से भी सेक सकते हैं। पराठे को थोड़ा तेज़ आंच में सेकेंगे तो क्रिस्पी बनेगा। चारों तरफ से इसको सेक लेना है। देखिए मेरा ये paratha सेक के तैयार हो गया है। अब इसको निकाल लेंगे प्लेट में और दूसरे पराठे को भी बैठा दिए हैं। तब तक इसको भी सेकने दे। इसको भी दोनों तरफ से इसी तरह से सेक लेंगे अच्छे से।
इसको मैं रिफाइंड तेल से बना रही हूँ। आप किसी बोले अब किसी से भी आप बना सकते हैं, घी से, बटर से, ऑयल से, किसी से भी आप सेक सकते हैं, टेस्ट वही आएगा। और थोड़ा सा घी और मक्खन से, बटर से सेकेंगे तो थोड़ा ज़्यादा टेस्ट आएगा, इसीलिए। और आपके पास जो भी है आप उसी से भी सेक सकते हैं। इसको भी अच्छे से क्रिस्पी होने तक इसको भी सेक लेंगे थोड़ा सा। देखिए मेरा ये सेक गया है, कितने अच्छे से पराठे सेक गए हैं। अब इसको निकाल लेंगे। इसी तरह से सबको सेक लेंगे। इसी तरह सब पराठे सेक लेंगे। देखिए मेरा ये पराठे तैयार हो गए हैं, कितना अच्छा लग रहा है। और ये मैंने सॉस के साथ भी परोस दिए हैं। और ये मैंने घर में बनाया हुआ सिंगारे का अचार, इसका भी रेसिपी डाल देंगे कैसे बनता है। ये मैंने सिंगारे का अचार बनाए थे उसके साथ, और आप इसके साथ ज़रूर खा के देखिएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है और खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। आप बना के और इस तरह से सिंगारे का अचार के साथ खाइए, बहुत अच्छा लगेगा। अगर अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।